इन वीडियो को ध्यान से देखिए, इसमें आपको देश विदेश के लोग एक साथ नाचते गाते नजर आ रहे हैं। यह अनोखा नज़ारा chhindwara का है, जहां शुरू हुए चार दिवसीय मां Nirmala Devi के जन्मोत्सव में देश विदेश के उनके अनुयायी पहुंचे हैं, जो जमकर जन्मोत्सव का आनंद उठा रहे हैं। इस जन्मोत्सव में अठारह देशों के छब्बीस विदेशी कलाकारों ने भारतीय संस्कृति की झलक का अद्भुत मिश्रण दिखाया, जिसे देखकर हर किसी का मन मुग्ध हो गया। सहयोग समिति सदस्य अगम गुप्ता के मुताबिक मां Nirmala Devi के जन्मोत्सव को मनाने और योग को बढ़ावा देने के लिए विदेशी लोग योगधरा टूर पर आए हैं और चार दिवसीय महोत्सव में लगभग बीस हजार सहयोगी शामिल होंगे।
जब हमारी कुंडलिनी शक्ति जागृत होती है तो हम लोग जो सेंट्रल चैनल की शक्ति है, सुषुम्ना की शक्ति है, उसको हमारे अंदर महसूस करते हैं।
ये जो श्री माता जी Nirmala Devi जो कि हमारी गुरु हैं, इन्होंने जन्म chhindwara में उन्नीस सौ इक्कीस में हुआ यहाँ पर और इक्कीस मार्च को। तो आज हम सभी सहयोगी भाई बहन पूरे विश्व से यहाँ पर इकट्ठा हुए हैं उनकी ये जन्मोत्सव मनाने के लिए।
So now we will have a short meditation which you can repeat easily at home. अभी हम एक छोटा सा ध्यान करेंगे यहाँ पे, जो कि आप घर पे आसानी से दोहरा सकते हैं।
हमारे बीच हमारे हमारी अपेक्षा है कि पंद्रह से बीस हज़ार सहयोगी भाई बहन आ जाएंगे। और आज आप देख सकते हैं कि ये जो योगधार का कार्यक्रम है, ये हमारे विदेशी भाई बहन सात देशों से आए हुए हैं, Russia, Ukraine, China, France, Germany, Belarus, Lithuania.
First of all, we can all sit comfortably. सबसे पहले आप आराम से बैठ जाइए, जहाँ पे भी आप बैठे हैं, सीधे रीढ़ की हड्डी सीधी और आराम से, बिना अपने आप को कष्ट दिए।
ये यहाँ पर हमारी गुरु श्री Mataji Nirmala Devi ने जो इनको सिखाया इनके देश में जाकर भारतीय संस्कृति, भारतीय नृत्य को आज ये हमारे सामने पेश कर रहे हैं।
Put away all the things in our hand that are disturbing us. जो भी आपकी हाथ में चीज़ें हैं जो आपको डिस्टर्ब कर रही हैं, उसको आप साइड में रख लीजिए या अपने पास रख लीजिए।
और भारत जो कि एक योग भूमि है, यहाँ पर आकर इनको हम सभी भारतीयों को ये योग सिखा रहे हैं, तो ये बहुत बड़ी बात है।
During this meditation
वहीं महोत्सव में हिस्सा लेने पुणे से आए स्वप्निल धायड़े का कहना है कि यहाँ हर साल विदेशी कलाकार आते हैं और योग को बढ़ावा देने का काम करते हैं, जिसके लिए उन्हें साल दो हज़ार सोलह में इंडिया बुक ऑफ रिकॉर्ड की ओर से अवार्ड भी मिल चुका है।
of your action, of your attention.
इनके साथ में Austria, Poland, England, Lithuania तथा सिंगापुर और ऐसे कई और पाँच देशों से लोग आए हैं।
एक कुंडलिनी का हमारे अंदर पूर्ण ध्यान की शक्ति को आप संचरित कीजिए।
ये हर साल यहाँ पे आते हैं, इनका तीसरा साल है। इन लोगों ने हर प्रदेश में जाके सहयोग, जो हमारा भारतीय योग है, ये ध्यान सिखाने का बहुत बड़ा कार्य किया है। इसलिए इनको दो हज़ार सोलह में India book of record की तरफ से योग फैलाने के लिए Award मिली थी।
Let's just watch our feeling, our vibration on our right hand.
और ये सारे जो लोग कार्य करते हैं, इनमें जो भी भारतीय म्यूज़िक है, ये परम पूज्य shri mataji Nirmala Devi ने बचपन में जब थे तब सिखाया था, इनको भारतीय योग सिखाया है।
जो भी आपको महसूस हो रहा है वो आप सीधे हाथ की हथेली पर आप महसूस कीजिए।
और यही भारतीय संगीत और भारतीय योग शास्त्र वापस इसी भूमि में देने के लिए आज यहाँ पर ये उपस्थित है।
Alright, the next step will be to put both of our palms on the Mother Earth or towards the Mother Earth.
पाँच मार्च के बाद इन्होंने दिल्ली, उत्तर Pradesh, Haryana, Punjab, छत्तीसगढ़, महाराष्ट्र और आज Madhya pradesh chhindwara में परफॉर्मेंस कर रहे हैं।
अगली क्रिया में आप दोनों हाथ भूमि माता की तरफ या भूमि माता पे रखेंगे।
तो हम भारतीय लोगों के लिए बड़ी गौरवशाली बात है कि योग फैलाने के लिए हमारे ये विदेशी बांधव हमारे देश में आए हैं।
Nirmala Devi को शिव माता व श्री माता के नाम से भी जाना जाता है। उनका जन्म chhindwara के लिंगा में इक्कीस मार्च उन्नीस सौ तेईस को हुआ था। आज विश्व के एक सौ बावन देशों में सहयोग फैला हुआ है। विश्व के कई देशों में माताजी को कई सम्मान भी प्राप्त हुए हैं। chhindwara से पवन शर्मा की रिपोर्ट।